मेरा आप सभी को सादर प्रणाम। मैं दीपिका आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Aapki Baithak में। तो Tokyo Olympics का एक और दिन खत्म हो गया है और हम इस वीडियो में आज यानी कि 30 July के Roundup की बात करेंगे। अगर आज का दिन हम भारत के नजरिए से देखते हैं तो काफी मिला जुला दिन आज का रहा है। तो चलिए इस Roundup को स्टार्ट करते हैं, बताते हैं आप सभी को कि आज भारतीय खिलाड़ियों ने कैसा प्रदर्शन किया है, साथ ही आने वाले राउंड्स में कौन-कौन से भारतीय एथलीट्स ने क्वालिफाई कर लिया है। तो सबसे पहले आज बात करेंगे हम आर्चरी की। तो आर्चरी के आज सबसे पहले one by eight elimination rounds खेले गए और उसमें भारत की ओर से दीपिका कुमारी कंपीट करती हुई नजर आई। दीपिका का मुकाबला रशियन ओलंपिक कमेटी की आर्चर पेरोवा से था और दीपिका ने काफी आसानी से 6-5 से ये मुकाबला अपने नाम कर लिया और वो क्वार्टर फाइनल्स में जा पहुंची। लेकिन क्वार्टर फाइनल्स में दीपिका का मुकाबला कोरिया की आर्चर AnSan से था। ये मुकाबला एक तरफा रहा क्योंकि दीपिका 6-0 से इस मुकाबले को हार गई और वो सेमीफाइनल्स में जाने में नाकामयाब रही। वहीं दीपिका की जो कंपटीटर थी यानी कि कोरिया की AnSan, उन्होंने इंडिविजुअल में गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया है। तो चलिए वहीं बात कर लेते हैं बॉक्सिंग की। तो बॉक्सिंग में आज दो मुकाबले देखने को मिले। सबसे पहला मुकाबला वुमेन्स वेल्टरवेट के क्वार्टर फाइनल्स थे, उसमें भारत की ओर से Lovlina Borgohain एक्शन में नजर आई। Lovlina का ये पहला क्वार्टर फाइनल्स था क्योंकि ये उनका ओलंपिक्स भी पहला ही था। उनका मुकाबला चाइनीज ताइपे की बॉक्सर चेन नियन चिन से था, जिनसे पहले Lovlina एक बार हार भी चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी Lovlina ये, ने ये मुकाबला 4-1 से अपने नाम कर लिया और उन्होंने अपने खाते में एक ओलंपिक मेडल पक्का कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से Lovlina को ब्रॉन्ज मेडल पक्का हो गया है। लेकिन Lovlina ने आज एक इंटरव्यू में कहा कि उनकी नजर ब्रॉन्ज मेडल पे नहीं बल्कि गोल्ड मेडल पे है। तो देखते हैं कि आने वाला मुकाबला उनका किन के खिलाफ होगा, क्योंकि अभी बाकी राउंड्स में, अ, सारे मैचेस नहीं हो पाए हैं, जिसकी वजह से अभी नहीं कह सकते कि उनका सेमीफाइनल्स में मुकाबला किस बॉक्सर से होने वाला है। वहीं बॉक्सिंग के दूसरे मुकाबले की बात करते हैं, यानी कि women's light weight round of 16। उसमें भारत की ओर से सिमरनजीत कौर दिखाई दी। उनका मुकाबला थाईलैंड की बॉक्सर सुडापोन से था, लेकिन ये मुकाबला भी एक तरफा रहा क्योंकि सिमरनजीत को इस मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा और वो 5-0 से इस मुकाबले को हार गई, यानी कि एक और भारतीय बॉक्सर की उम्मीदें यहीं पे खत्म हो गई।
वहीं अगर एक नज़र डालें बैडमिंटन के इवेंट की ओर तो बैडमिंटन का आज का मुकाबला काफ़ी मज़ेदार मुकाबला था, क्योंकि आज वुमेन्स इंडिविजुअल के क्वार्टर फाइनल्स खेले गए और उसमें भारत की ओर से रियो ओलंपिक्स की सिल्वर मेडलिस्ट PV Sindhu दिखाई दी। उनका मुकाबला वर्ल्ड नंबर फाइव जापान की शटलर अकाने यामागुची से था। वैसे तो PV Sindhu ने यह मुकाबला स्ट्रेट सेट्स में जीता 21 13 22 20 से, लेकिन जो दूसरा सेट था उसमें अकाने ने कमबैक करने की कोशिश की, लेकिन पीवी की एक्सीलेंट स्किल्स और ज़बरदस्त फॉर्म ने उनको कम बैक नहीं करने दिया और पीवी ने यह मुकाबला अपने नाम कर लिया। साथ ही सेमीफाइनल्स में उन्होंने अपनी जगह पक्की कर ली है। PV Sindhu का जो सेमीफाइनल्स का मुकाबला है वो कल खेला जाएगा और वो चाइनीज़ ताइपे की शटलर ताई जू यिंग से होने वाला है, जो कि world number one badminton player है। वहीं अगर दूसरे सेमीफाइनल्स की बात करते हैं तो वो दोनों चाइनीज़ शटलर्स के बीच में खेला जाएगा। एक तरफ़ है world number two shuttler Chen Yufei, वहीं दूसरी ओर आप सभी को चाइना की ही बैडमिंटन प्लेयर हे बिंग जियाओ दिखाई देगी। यानी कि अगर कल का मुकाबला सिंधु जीत जाती है तो उनका इन दोनों चाइनीज़ प्लेयर्स से ही मुकाबला होगा जो भी इस मुकाबले में जीत कर आएँगी। यानी कि अगर सेमीफाइनल्स में PV Sindhu जीत हासिल करती है तो उनका फाइनल्स में जो मुकाबला है वो चाइना की ही खिलाड़ी से होने वाला है। तो लेकिन जिस तरह की फॉर्म में PV Sindhu चल रही है, उसको देखते हुए लगता है कि सिंधु कल का मुकाबला जीतने में कामयाब रहेगी। लेकिन ज़रूर ये जो मैच होने वाला है, काफ़ी टफ फाइट होने वाली है। तो आप सभी इस मैच को बिल्कुल भी छोड़िएगा मत और PV Sindhu का मुकाबला आप सभी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये एक मोस्ट अवेटिंग मुकाबला है। साथ ही भारत की मेडल की दावेदारी काफ़ी अच्छी तरी, तरीके से सिंधु पेश करती हुई नज़र आ रही हैं। तो चलिए वहीं बात कर लेते हैं हॉकी की ओर। तो हॉकी के आज दो मुकाबले खेले गए, मेन और वुमेन दोनों मुकाबले खेले गए। सबसे पहले बात कर लेते हैं भारतीय मेन हॉकी टीम की। तो भारतीय हॉकी टीम का मुकाबला होम टीम यानी कि जापान से था, लेकिन भारतीय टीम ने काफ़ी आसानी से ये मुकाबला पाँच तीन से अपने नाम कर लिया और वो अपने फ़िलहाल पॉइंट्स टेबल पर नंबर टू पोजीशन में है और उन्होंने क्वार्टर फाइनल्स में अपनी जगह भी पक्की कर ली है। वहीं अगर वुमेन्स हॉकी टीम की बात की जाए तो भारतीय वुमेन्स हॉकी टीम का मुकाबला आयरलैंड की टीम से था, लेकिन भारत ने यह मुकाबला एक ज़ीरो से अपने नाम कर लिया। और फ़िलहाल अगर हम बताते हैं तो वुमेन्स हॉकी टीम की जो पॉइंट्स टेबल में रैंकिंग है वो फिफ्थ चल रही है, लेकिन क्वार्टर फाइनल्स के लिए टॉप फोर ही टीम्स क्वालिफाई करेंगी। और कल का मुकाबला भारतीय हॉकी टीम का साउथ अफ्रीका से होने वाला है। तो देखते हैं कि भारत की टीम कैसा परफॉर्म करती है, क्योंकि अगर भारतीय टीम जीतती है और वो भी बड़े अंतर से, तो तभी पॉसिबिलिटीज बन सकती है उनके क्वार्टर फाइनल्स में क्वालिफाई करने की।
तो देखते हैं कि कैसा प्रदर्शन रहा, रहेगा कल के मुकाबले में भारतीय वुमेन हॉकी टीम का। वहीं शूटिंग की अगर बात करते हैं तो शूटिंग में 25 मीटर पिस्टल के रैपिड राउंड्स देखने को मिले, जिसमें भारत की ओर से दो शूटर्स देखने को मिली। एक तरफ़ मनु भाकर, वहीं दूसरी तरफ़ राही। सबसे पहले मनु भाकर की अगर बात करें तो मनु भाकर का पंद्रहवा स्थान रहा, फिफ्टींथ पोजीशन रही 582 पॉइंट्स के साथ और वो फाइनल्स में क्वालिफाई करने में नाकामयाब रही। वहीं राही की बात करते हैं तो उनका बत्तीसवां स्थान रहा और उनके पॉइंट्स की ओर नज़र डाले तो 573 पॉइंट्स के साथ वो भी फाइनल्स में नहीं नज़र आई। यानी कि अभी तक शूटिंग इवेंट में भारत की ओर से एक भी मेडल नहीं आया है और अभी भी सूखा पड़ा हुआ है। लेकिन कल आपको ज़रूर शूटिंग के कुछ मुकाबले देखने को मिलेंगे और उसमें भी भारत की ओर से दो शूटर्स आप सभी को दिखाई देंगी। एक तरफ़ तेजस्विनी सावंत, वहीं दूसरी ओर अंजुम मौडगिल। तो देखते हैं कि क्या भारतीय शूटर्स शूटिंग इवेंट में एक मेडल लाने में कामयाब हो पाते हैं या फिर नहीं। वहीं बात की जाए गोल्फ की तो गोल्फ के भी आज मेंस इंडिविजुअल के राउंड टू खेले गए, जिसमें सबसे पहले बात कर लेते हैं अनिर्बान लहिरी की। तो उनकी जो पोजीशन है वो ट्वेंटी रही, वहीं उद्यान माने की रैंकिंग की बात करते हैं तो वो 57 यानी कि सत्तानवे, सत्तावन fifty seven sorry fifty seven position पर रहे। आगे और भी मुकाबले होने हैं, देखते हैं कि ये भारतीय गोल्फर्स किस मोड़ तक जाते हैं और कहाँ तक अपना स्थान बनाकर रखते हैं। आगे बात कर लेते हैं इक्वेस्ट्रियन की। तो इक्वेस्ट्रियन के मुकाबले में भारत की ओर से काफ़ी समय बाद एक भारतीय इक्वेस्ट्रियन खिलाड़ी देखने को मिले, जो कि थे फुआद मिर्ज़ा। उनका आज के मुकाबले में, आज के मैच में सातवां स्थान रहा। साथ ही कल भी वो आप सभी को एक्शन में नज़र आएँगे। तो देखते हैं कि फुआद मिर्ज़ा क्या कमाल करते हैं। वहीं अगर एक और नज़र डाल लेते हैं एक और इवेंट की ओर, जो कि था एथलेटिक्स। आज से एथलेटिक इवेंट्स की शुरुआत थी। उसमें काफ़ी मुकाबले देखने को मिले और उसमें काफ़ी Indian Athletes भी नज़र आए compete करते हुए, परफॉर्म करते हुए। उसमें सबसे पहले बात कर लेते हैं वुमेन्स हंड्रेड मीटर रेस की हीट्स की। उसमें दुती चंद आज दिखाई दी, लेकिन उन्हें सातवां स्थान प्राप्त हुआ, जिसकी वजह से वो नेक्स्ट राउंड में क्वालिफाई करने में नाकामयाब रही। वहीं अगर बात करें मेंस 400 मीटर हर्डल्स की तो उसमें एमपी जबीर दिखाई दिए। उन्हें भी सातवां ही स्थान प्राप्त हुआ और वो भी नेक्स्ट राउंड में क्वालिफाई नहीं कर पाए। अगर एक और इवेंट की बात करते हैं तो वो था मेंस 300 मीटर स्टेपल चेज। उसमें अविनाश सबले परफॉर्म करते हुए दिखाई दिए, कंपीट करते हुए दिखाई दिए, लेकिन उनका भी सातवां ही स्थान रहा और वो भी नेक्स्ट राउंड में क्वालिफाई नहीं कर पाए।
और अगर एथलेटिक इवेंट के आखिरी इवेंट की बात करते हैं तो वो था mix four into four hundred metre relay. उसमें भारतीय टीम परफॉर्म करती हुई दिखाई दी, पार्ट लेती हुई दिखाई दी, लेकिन ये भारतीय टीम आठवें स्थान पर रही। यानी कि एथलेटिक्स में कोई भी भारतीय एथलीट अगले राउंड में क्वालिफाई करने में कामयाब नहीं रहा और यहीं से एलिमिनेट हो गया। अब बात कर लेते हैं आज के दिन के आखिरी इवेंट की, जो कि था सेलिंग इवेंट, जिसकी रेसेस आप सभी को हर रोज दिखाई देती है। सबसे पहले बात करते हैं लेजर रेस नंबर नाइन और टेन की, जिसमें भारत की ओर से विष्णु सर्वानंद दिखाई दिए। अगर विष्णु सर्वानंद की रैंकिंग की बात करते हैं तो रेस नंबर नाइन में वो बीसवें स्थान पर रहे, वहीं रेस नंबर टेन में भी वो बीसवें ही स्थान पर रहे। दूसरे सेलिंग इवेंट की बात की जाए, यानी कि 49 ईआर की, उसमें भारतीय जोड़ी वरुण ठक्कर और गणपति की नजर आई। उनके रेस नंबर सेवेंथ की बात करते हैं तो वो अठारहवें स्थान पर रहे, वहीं रेस नंबर एट और नाइन में वो सत्रहवें स्थान पर दिखाई दिए। आखिर में बात कर लेते हैं नेत्रा कुमानन की, तो laser radial race number nine में नेत्रा 33 पोजीशन पर दिखाई दी, वहीं रेस नंबर 10 में वो 35 पोजीशन यानी कि 35वें स्थान पर दिखाई दी। तो ये था आज के पूरे दिन का राउंड अप। वहीं कल यानी कि 31 जुलाई को भी काफी मजेदार मुकाबले देखने को मिलेंगे, जिसमें से सबसे मोस्ट अवेटिंग मुकाबला रहेगा बैडमिंटन का सेमीफाइनल्स यानी कि PV Sindhu का मुकाबला। वहीं अगर कुछ और मुकाबलों की बात की जाए तो आप सभी को कल भी कुछ और भारतीय एथलीट्स यानी कि डिस्कस थ्रोअर और लॉन्ग जंपर भी नजर आने वाले हैं। तो आप कह सकते हैं कि कल भी काफी मुकाबलों भारतीय नजरिए से देखा जाए तो काफी मुकाबले आप सभी को नजर आएंगे और मुझे उम्मीद है कि आप सभी उनका भी भरपूर मजा उठाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि भारत की झोली में अगला मेडल कब तक आता है। जैसे कि अब तक हम एक नजर से देखें तो दो मेडल पक्के हो चुके हैं, एक मीराबाई चानू का और दूसरा Lovlina की आज जीत से दूसरा मेडल भारत का पक्का हो चुका है। तो चलिए ये था आज का राउंड अप आप सभी के लिए। मुझे उम्मीद है कि आप सभी को आज की वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। साथ ही जल्दी मुलाकात होगी आप सभी की एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप जुड़े रहिए Aapki Baithak के साथ और साथ ही Tokyo Olympics से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट देखने के लिए देखते रहिए Aapki Baithak को। So thank you everyone.